हेलो बच्चों, ये HARYANA DTSE का क्वेश्चन पेपर हम लोग डिस्कस कर रहे हैं Chemistry सेक्शन का। इसमें लिखा है क्वेश्चन नंबर 51 में how many moles of AgCl are produced during the reaction of AgNO3 with cobalt tetraamine dichloride square bracket closed and chloride. तो बच्चों इसको बड़ा सिंपल तरीके से आपको देखना है कैसे कि देखिए इसके काउंटर आयन, इसको काउंटर आयन बोलते हैं, मतलब ये सह आयन होता है, आउटसाइड आयोनाइजेशन स्फीयर में रहता है। तो बच्चों जो कोबाल्ट है ये टेट्रा एमीन, ये आप ये देखोगे ऐसा, और इस तरह से ये Cl2 और ये क्लोराइड। तो आपको ये देखना है कि ये काउंटर आयन में ये बाहर है, ये आयोनाइजेबल होता है। तो जब आप इसको पानी में डिसॉल्व करते हो इन वाटर, ठीक, तो इन वाटर तो ये क्या होगा, ये ऐसे प्लस और ये क्लोराइड आयन, ये एक्वस और ये, ये सेकेंडरी वैलेंसी कहलाती है, ये वर्नर थ्योरी का एप्लीकेशन है, ये नॉन आयोनाइजेबल होता है, ठीक। अब आप ये देखोगे ये आयोनाइजेबल, तो जब आप इसमें AgNO3 मिलाते हो तो यहां पर एक मोल, चूंकि एक मोल AgCl का ये प्रेसिपिटेट हो जाएगा क्योंकि यहां पर वन मोल है, तो इसलिए इसका आंसर, Best आंसर ये होगा, क्योंकि यहां पर डायरेक्ट आप देख सकते हो कि one mole chloride ion present in the ionization sphere, और बच्चों जो आयोनाइजेशन स्फीयर में रहता है वही जो है तो उसका है ना आयोनाइजेबल होता है। स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर का, इसके अंदर का ये आयोनाइज नहीं होता है, ठीक। अगला सवाल है बच्चों, ठीक, तो अगला सवाल क्वेश्चन नंबर 54 में, तो क्वेश्चन नंबर, सॉरी क्वेश्चन नंबर 52 की बात करते हैं बच्चों। तो क्वेश्चन नंबर 52 में कौन सा पाई एसिड लिगेंड है, ये बिल्कुल फैक्ट बेसिस है, जैसे अपन सिग्मा डोनर, पाई एक्सेप्टर इस टाइप का। तो ये जो एक्चुअली ये इसमें मात्र एक ही लिगेंड है बच्चों, ये तुमको ध्यान रखना पड़ेगा। सीओ है तो सीओ क्या होता है, ये लिगेंड तो होता है यानी एलपी डोनर होता है, लेकिन क्या होता है कि जो मेटल आयन होता है उसके डी ऑर्बिटल में, डी ऑर्बिटल में जो है तो भरे हुए, ये एक्चुअली क्या होता है, फील्ड डी ऑर्बिटल होता है, फील्ड डी ऑर्बिटल है ना, फील्ड डी इलेक्ट्रॉन होता है। अब इसमें क्या होता है बच्चों, इस वाले में सीओ, तो ये CO pi star, pi star बोले तो LUMO, lowest unoccupied molecular orbital, और ये एक्चुअली ये बैक बॉन्डिंग यानी सिनर्जिक बॉन्डिंग के द्वारा ये इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करता है, तो इसीलिए पाई एसिड बोलेंगे। तो पाई एसिड दरअसल आपका सीओ होगा, बाकी में मॉड से हम है ना एंटी बॉन्डिंग ऑर्बिटल जो है तो या वैकेंट ऑर्बिटल की बात नहीं कर पाएंगे, ठीक। आगे का अगला सवाल है बच्चों, ठीक है, अगला सवाल है 53। तो 53 में हमारा जो क्वेश्चन है बच्चों, in which of the following complexes magnetic moment is 5.9। तो ये देखिए 5.9 का मतलब होता है बच्चों, कि अनपेयर्ड, देखो एक चीज मैं आपको बता देता हूं, म्यू एम अगर 5.9 बीएम दिया है तो ये बोर मैग्नेटॉन, तो इसका मतलब एन, एन मतलब होता है नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, तो नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 5 होता है बच्चों, ठीक है। ये कोऑर्डिनेशन Chemistry में वैलेंस बॉन्ड थ्योरी में हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। तो इस तरह से, तो अब यहां पर आपको चेक करना पड़ेगा, जैसे ये दिया है तो पहला कॉम्प्लेक्स है, पहला कॉम्प्लेक्स है बच्चों, पहला कॉम्प्लेक्स में दिया है कोबाल्ट, तो कोबाल्ट थ्री प्लस है, थ्री डी सिक्स होता है बच्चों, है ना, और इसमें हेक्सा एमीन ये एस एफ एल है, ये पूरा का पूरा पेयरिंग कर देगा। तो जब पेयरिंग करेगा तो यहां पर पूरा का पूरा ये ऑर्बिटल में जो है तो इलेक्ट्रॉन पेयर्ड हो जाएगा, ये देखो ऐसे पेयर्ड होगा और बाकी जो दो ऑर्बिटल है वो खाली पड़ा रहेगा, तो ये डायामैग्नेटिक होगा, मतलब ये आंसर नहीं होगा। दूसरा अपन देखते हैं बच्चों, यहाँ मैग्नीज लिखा हुआ है, तो मैग्नीज की बात जब अपन करते हैं तो मैग्नीज की बात करेंगे बच्चों, तो मैग्नीज की बात जब अपन करते हैं इसकी बात करेंगे तो ये आंसर नहीं होगा, ठीक है। अब मैग्नीज की एक्सप्लेन कर देते हैं। मैग्नीज में बेटा एम एन प्लस टू है और चार ब्रोमाइड है, चार ब्रोमाइड बेटा ये डब्ल्यू एफ एल होता है, वीक फील्ड। वीक फील्ड का एक खास बात यह होता है कि ये पेयरिंग नहीं कर पाता। जब ये पेयरिंग नहीं कर पाएगा तो पेयरिंग नहीं कर पाएगा मतलब ये थ्री डी फाइव इसका कॉन्फ़िगरेशन होता है। अब आप ये देखोगे डी में इसके पांच ऑर्बिटल होते हैं और पांच ऑर्बिटल में पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो ये पांच अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन होंगे, है ना, और इसका मतलब यहाँ म्यू 5.29 बीएम। इसका एक फार्मूला होता है बच्चों, ये तुम लोग को पता है, mu M is equals to root N N plus two B M. ये फार्मूला होता है मैग्नेटिक मोमेंट निकालने का। और एन क्या है, एन यही है, ये जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है इसी को हम लोग एन बोलते हैं, नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। तो यहां पर मैच कर जाता है आंसर, ये टू वाला होगा। बाकी ये देखो ये थ्री डी एट होता है, सॉरी ये फाइव डी का है बच्चों। तो यहां पर अपन ये देखेंगे प्लेटिनम है ना, प्लस टू है और प्लस टू का कॉन्फ़िगरेशन होता है फाइव डी एट। और यहां पर ये भले डब्ल्यू एफ एल है, ठीक है बच्चों, भले डब्ल्यू एफ एल है, चूंकि चार क्लोराइड इसका नेचर कैसा होता है डब्ल्यू एफ एल, और डब्ल्यू एफ एल होगा तो ये इसको पेयरिंग इसकी खुद की वजह से इसका जेड इफेक्टिव बहुत हाई हो जाता है, जिसके कारण ये पेयरिंग करा देगा अपने आप, तो ये डायामैग्नेटिक हो जाएगा, मतलब आंसर नहीं होगा। निकिल टेट्राकार्बोनिल, निकिल वाला आप सवाल देख लो तो बच्चों निकिल जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में है और चार सीओ, चार सीओ खुद एस एफ एल है, तो ये भी पेयरिंग करा देता है और इसका पेयरिंग बड़ा अजब गजब का होता है। जैसे निकिल का थ्री डी एट और फोर एस टू देखोगे, लेकिन चूंकि ये एस एफ एल, एसएफएल पेयरिंग करता है और पेयरिंग करेगा बच्चों तो यहाँ पर ये क्या करेगा, ये एस के इलेक्ट्रॉन को इसमें भेज देगा और ये रीअरेंजमेंट होकर के थ्री डी टेन और फोर एस जीरो, तो इसका मतलब ये भी डायामैग्नेटिक होगा, मतलब ये भी आंसर नहीं होगा बच्चों। तो इसलिए the best answer would be the 2, बाकी आंसर नहीं होंगे, बाकी कॉम्प्लेक्सेस डायामैग्नेटिक होते हैं, ठीक है, और उन पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो होता है, केवल और केवल, है ना, क्वेश्चन नंबर ऑप्शन नंबर 2 में हम लोग पैरामैग्नेटिक की बात करते हैं बच्चों, ठीक। अगला सवाल है बच्चों 54 वाला। तो 54 वाला जो सवाल है बच्चों, तो वो 54 वाला जो सवाल है वो कह रहा है, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, chelation, chelation is present in which following complexes. Chelation का मतलब होता है बच्चों चिलेटिंग लिगेंड, जिसमें चिलेटिंग लिगेंड प्रेजेंट हो। चिलेटिंग लिगेंड किसको कहते हैं? चिलेटिंग लिगेंड मतलब बाइडेंटेट, ट्राइडेंटेट, पॉलीडेंटेट। बच्चों यहां सीधा सीधा आप देखोगे साइनाइड है, ये मोनोडेंटेट है, यहां पर अमोनिया है, ये मोनोडेंटेट है, ठीक है, यहां पर ऑक्सलेट, ओहो ये ऑक्सलेट है, O X two ion, O X two ion को आप ऐसे लिखते हो बच्चों इस तरह से, ये ओ और ये ओ और ये ओ माइनस और ये आपका ओ माइनस और ये कोबाल्ट थ्री प्लस है। ये मैं एक ऑक्सलेट का फार्मूला लिखा हूं बच्चों, एक ऑक्सलेट का फार्मूला है, और यहां पर ये, यहां पर ये चिलेटिंग मतलब ये डोनर है, चिलेटिंग का मतलब जो रिंग बनाता है। तो ये देखोगे तो ये मेटल आयन को एक ऑक्सलेट दो साइड से, तो एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है। ये क्या बन रहा है बच्चों, यहां से यहां एक रिंग लाइक स्ट्रक्चर बनता है। कितने ऑक्सलेट हैं? 3। तो इसका Best आंसर होगा 3। मैंने आपको समझना है आंसर 3 होगा। ये मोनोडेंटेट, ये मोनोडेंटेट, वाटर खुद भी मोनोडेंटेट है, तो वाटर मोनोडेंटेट है इसलिए आंसर नहीं होगा। तो इसका Best आंसर क्या होगा, है ना, 3 नंबर। ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है बच्चों। आगे हम लोग बोलते हैं क्वेश्चन नंबर 55। तो 55 में ये जो क्वेश्चन है क्या कह रहा है बच्चों, क्वेश्चन ये कह रहा है which of the following complex is blue coloured. आह कितना आसान क्वेश्चन है, ब्लू कलर्ड, ब्लू कलर्ड। अब आपको ये दिमाग में आएगा कि ऑप्शन के सामने क्या हमें सारे कॉम्प्लेक्स का कलर याद करना है? नहीं, ब्लू कलर्ड का मतलब आपको क्वेश्चन ऑप्शन दिया जाता है ना बच्चों, तो आपको चीजों को समझना होता है। तो कंसेप्ट कैसे समझते हैं कि कोई भी कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स तभी कलर्ड होता है। देखो कोई भी कॉम्प्लेक्स कलर्ड कब होगा बच्चों, यूजुअली हम लोग जो पढ़ते हैं कलर्ड होता है जो D1 से D9 के बीच होता है, जिसमें डीडी ट्रांजिशन होता है, ठीक है, डीडी ट्रांजिशन होता है वो कलर्ड होता है। अच्छा एक चीज आपको मैं बता देता हूं, D0 and D10। तो बच्चों D0 and D10 ये जो है तो आपका कलरलेस होता है, मतलब इनमें कोई डीडी ट्रांजिशन नहीं होता है। डीडी ट्रांजिशन के लिए पार्शियली फिल्ड या पार्शियली वैकेंट डी ऑर्बिटल चाहिए, ठीक। तो आप ये देखते हो यहां पर देखिएगा, चेक करो बच्चों, अब आपको क्वेश्चन को चेक करना है। तो यहां कॉपर है, थ्री माइनस है, इसका मतलब प्लस वन। तो बच्चों एक चीज देखना, कॉपर प्लस और ये थ्री डी टेन, ये देखोगे बच्चों मतलब ये कलर नहीं दिखाएगा, ठीक। जिंक बच्चों टू प्लस, इसका मतलब है बच्चों जिंक टू प्लस है, तो ये भी बच्चों थ्री डी टेन है, मतलब ये भी कलर लेस होगा, कलर नहीं दिखाएगा, ऑप्शन नहीं होगा बच्चों। अब ये देखो बच्चों कॉपर, अब कॉपर आप देखोगे तो कॉपर यहां पर टू प्लस आता है। अब थर्ड वाले ऑप्शन को देखोगे कॉपर टू प्लस, तो कॉपर टू प्लस का मतलब थ्री डी नाइन, ओहो इस रेंज में आ गया, देखो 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 थ्री डी नाइन, तो थ्री डी नाइन का मतलब हो गया कि ये पक्का डी डी ट्रांजिशन करेगा, मतलब ब्लू कलर जो है तो इसी का होगा। अब आगे और भी चेक कर लेते हैं हम लोग, स्कैंडियम, तो स्कैंडियम थ्री प्लस है बच्चों, तो इसका थ्री डी जीरो होता है, ओहो तो ये क्या हो जाएगा कलरलेस। तो हमने देखो ये छोटा सा कंसेप्ट है, ये हम लोग पढ़ते हैं एनसीईआरटी में गिवन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, है ना। तो आपको देखना है कि कलर्ड, तो देखो तीन तो कलरलेस हो गए, एक दो और चार, ठीक। अब बचता है ये तो ब्लू कलर्ड, वैसे कॉपर को ब्लू विट्रियोल भी बोलते हैं और कॉपर ब्लू कलर्ड भी होता है, तो ये सही भी है, है ना। तो ये संयोग से है ना अपन जानते भी हैं, लेकिन आपको कलर्ड से आंसर चेक करना है बच्चों। इस तरह से हम लोग इसका एक्सप्लेन कर देते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, अगला क्वेश्चन 56 है बच्चों। तो 56 में क्या कह रहा है बच्चों, the anode mud obtained during electrolytic refining of copper contain. क्या गजब का सवाल है। देखो एक्चुअली जब आप मेटलर्जी पढ़ते हैं बच्चों, तो मेटलर्जी में इलेक्ट्रोलाइसिस, इलेक्ट्रो रिफाइनिंग, इसी को इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग, इसी को इलेक्ट्रो रिफाइनिंग, इसी को इलेक्ट्रोलाइसिस भी कहा जाता है। टर्म पे मत जाना, ठीक है। तो इलेक्ट्रोलाइटिक भी बोला जाता है, इलेक्ट्रो रिफाइनिंग भी बोला जाता है, इलेक्ट्रोलाइसिस भी बोला जाता है, ठीक। तो इसमें क्या होता है, कॉपर, अब क्वेश्चन दिया है कॉपर मेटल, यहां पर सवाल दिया है कॉपर मेटल। तो बच्चों एक चीज मैं आपको बता देता हूं, अगर एनोड मड, जब हम इलेक्ट्रोलाइसिस करते हैं, है ना, एक्वा सॉल्यूशन में एनोड और कैथोड बनाते हैं, इम्प्योर जो है तो मेटल का एनोड बनाया जाता है, प्योर मेटल का कैथोड बनाया जाता है। तो यहां पर कॉपर को हम लोग जब इलेक्ट्रोलाइसिस करेंगे तो कॉपर से लो रिएक्टिव, तो जो लो रिएक्टिव होगा बेटा सुन लो, लो रिएक्टिव मेटल जो होता है वही लो रिएक्टिव मेटल ही एनोड मड बनाता है बच्चों, ये बात ध्यान रखना, क्योंकि इसका स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल है ना अधिक होता है, तो इसका ऑक्सीडेशन पहले नहीं होगा, है ना, इसका जो है तो ऑक्सीडेशन बाद में होगा और रिडक्शन भी बाद में होगा। तो इस तरह की बात अपन देखते हैं। ये लो रिएक्टिव मेटल है और लो रिएक्टिव मेटल कॉपर के नीचे आप देख लो केवल ऑप्शन थ्री में दिखता है, बाकी ए ऑप्शन है ना और आपका टू ऑप्शन, फोर ऑप्शन, ये सब मोर रिएक्टिव है, ऊपर है, तो ये एनोड मड नहीं होंगे, ठीक, ये बात ध्यान रखना बच्चों। अगला सवाल है बच्चों, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, ठीक। तो अगला क्वेश्चन है हमारा, ये 57 क्वेश्चन है। 57 कहता है zone refining is used for. कितना सिंपल क्वेश्चन है मेटलर्जी का, ये एनसीईआरटी में दिया है, हम लोग पढ़ते हैं। जोन रिफाइनिंग का मतलब जो सेमी मेटल मेटेलॉइड्स होता है उसका हम लोग है ना जोन रिफाइनिंग करते हैं, और सिलिकॉन, जर्मेनियम, गैलियम, तो ये आंसर ऑल आएगा। ये फैक्ट है, ये आप लोग याद कर लेना है ना कि जोन रिफाइनिंग जैसे कार सेल्फ रिडक्शन किसका किया जाता है, कार्बन रिडक्शन किसका किया जाता है, मॉन्ड प्रोसेस किस मेटल के लिए यूज करते हैं, वैसे ही जोन रिफाइनिंग है, तो ये फैक्ट है, याद रखना, ये सब मेटल के लिए, मतलब आंसर इसका 4 होगा। अगला सवाल है बच्चों, है ना, अगला सवाल है बच्चों हमारा, अगला सवाल है 58 क्वेश्चन। देखो ये भी मेटलर्जी का बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन है। Which of the following conversion is incorrect, मतलब यहां पर कन्वर्जन को इनकरेक्ट बोलना है। कन्वर्जन मतलब ये बताया हुआ है कि भैया आप ये मेटल लिए, कार्बन दे दिए, आप इसमें कन्वर्जन कर रहे हैं, मतलब कार्बन रिडक्शन, तो ये तो सही है यार, ठीक है, मतलब ये आंसर नहीं होगा, हमें इनकरेक्ट ढूंढना है। अब इनकरेक्ट में मतलब जो करेक्ट होगा वो आंसर नहीं होगा, है ना, तो ये वाला आप आंसर नहीं करेंगे। फिर देखिए आयरन FeO SiO2, ये स्लैग फॉर्मेशन है, मतलब ये ट्रू है, इसका मतलब ये आंसर नहीं होगा। अगला देखते हैं जिंक और सीओ, ओहो बड़ा गजब का क्वेश्चन ऑप्शन मिला, जिंक ऑक्साइड, है ना। तो ये आपको एक थोड़ा सा ये एनसीईआरटी में लिखा है कि जिंक ऑक्साइड को हम लोग केवल और केवल कोक को 1050 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब टेम्परेचर, हाई टेम्परेचर पर हम लोग कार्बन रिडक्शन के द्वारा, है ना, इसको ये वेपर फेज में जाएगा और ये सीओ, ठीक है, फिर बाद में हम इसे चिलिंग करेंगे, कूलिंग करेंगे, रैपिड कूलिंग के द्वारा हम लोग जिंक जो है तो ये स्पेल्टर बनाते हैं। तो कहने का मतलब ये देखो, और सीओ द्वारा, अब पता है ये हालांकि थोड़ा सा एलिंघम डायग्राम का भी इसमें कंसेप्ट रिमिक्स किया है, है ना, तो सीओ द्वारा जो है तो इसका हम लोग रिडक्शन नहीं करते, तो ये थोड़ा सा है ना ये आपको एनसीईआरटी में लिखा है, लेकिन ये आपको पढ़ना पड़ेगा, है ना, तभी बनेगा, है ना। तो ये आंसर होगा क्योंकि ये गलत है, ठीक है, ये ध्यान देना, क्योंकि इसके द्वारा करते हैं, इसके द्वारा नहीं करते। और अगला फोर्थ नंबर, फोर्थ नंबर बिल्कुल करेक्ट स्टेटमेंट है, तो इसलिए आंसर नहीं होगा। एक्चुअली लेड पीबीओ जो है तो एक फैक्ट है, ये ध्यान रखना, पीबीओ को जो है तो हम लोग कार्बन और सीओ दोनों द्वारा रिडक्शन कर लेते हैं। जैसे आयरन भी है जिसको हम लोग है ना आयरन के ऑक्साइड को सी और सी द्वारा दोनों द्वारा हम लोग रिडक्शन कर सकते हैं, वैसे इसको भी हम लोग दोनों द्वारा रिडक्शन कर सकते हैं। तो इस तरह का ये सिंपल सा क्वेश्चन है बच्चों। अगला बढ़ते हैं, अगला सवाल हमारा है, तो अगला सवाल है 59 वाला। तो 59 वाला सवाल है, ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है बच्चों। ये कह रहा है कि कौन सा कंपाउंड है ना कॉपर का ओर है। ये भी फैक्ट है और बहुत सिंपल। और तो देखो मेटलर्जी में याद करना ही पड़ता है, है ना, ये मेंस में भी आ जाता है, आपके HARYANA बोर्ड में तो आता ही आता है, है ना। तो देखिए कैलामाइन, कैलामाइन, अब इनका फार्मूला पता हो। कैलामाइन का मतलब होता है बच्चों देखो ये जिंक कार्बोनेट है, मतलब ये जिंक का ओर है। अब चैल्कोपायराइट, ये चैल्कोपायराइट C U F E S two, वैसे इसको कॉपर पायराइट भी बोलते हैं, तो ये कॉपर मेटल का ओर है, ये सही है, तो कॉपर का ओर है। सिनाबार, सिनाबार मतलब ये होता है बच्चों एच जी एस है ना, ये नहीं, ये मरकरी का ओर है। तो ये तो आपको बेटा पता होना चाहिए। गैलेना, गैलेना पीबीएस यानी ये लेड का ओर है, तो ये तो तुमको याद होना चाहिए ओर और इनके मिनरल्स, इनके फार्मूला, तभी आप क्वेश्चन को कर पाओगे बच्चों। ठीक, अगला सवाल करते हैं बच्चों। ठीक है, तो अगला सवाल है जो बच्चों, देखिए अगला सवाल है हमारा the oxidation number of sulphur in, ठीक है, ये क्या है, इन ऑक्सी एसिड में आर रिस्पेक्टिवली। तो देखो सबसे पहला चीज ये है कि ये बिल्कुल पी ब्लॉक का है, ट्वेल्थ का ऑक्सीजन फैमिली का सल्फर का ऑक्सी एसिड है बच्चों। तो सल्फर के ऑक्सी एसिड में आपको कैसे करना है, ठीक है, तो ये देखिए इनका स्ट्रक्चर बना लीजिएगा। ये आपका एस ओ और ये ओ और ये एस ओ और ये आपका ओ, ये ओ एच है ना, ये ओ और ये ओ और ये ओ एच, ये देखिएगा। तो यहां पर इन सब का ऑक्सीडेशन स्टेट देखेंगे। ये सल्फर परऑक्सी एसिड है तो ये प्लस सिक्स है, ये प्लस सिक्स ऑक्सी एसिड है तो ये प्लस सिक्स होगा, है ना। तो वैसे तो पहले ऑप्शन सही देख लो, तो ये पहला ऑप्शन थ्री में आता है, बाकी में तो मैच ही नहीं करता है। और बाकी आगे भी आप वैसे बना सकते हो, सुनो तो ये बना सकते हो एच टू एस टू, तो ये क्या हो जाएगा बच्चों, एस है ना, ओ और ये ओ एच, इस तरह से ये लोन पेयर और ये एस, ये आपका ओ और ये ओ एच और ये आपका लोन पेयर। तो इस तरह से आप ये देखोगे, ये सल्फर और सल्फर, ये प्लस थ्री और ये प्लस थ्री, तो इस तरह की बात अपन करते हैं। तो ये आंसर और ये आपका प्लस फाइव, तो प्लस ये वाला आंसर मैच करेगा वैसे दो से ही। और इसका भी आप देख सकते हो स्ट्रक्चर बना ही रहे हो तो सब बना लो, है ना। यहां पर इस ये थायो सल्फ्यूर, सल्फ्यूरिक एसिड है बच्चों, यानी ये थायो हाइपो भी इसको बोलते हैं बच्चों, हाइपो सल्फ्यूरिक एसिड भी बोलते हैं। इसका ऑक्सीडेशन स्टेट जो है तो आपका क्या हो जाएगा, प्लस फाइव। आप यहां पर प्लस फाइव कैलकुलेट कर लेंगे, है ना, तो इसलिए Best आंसर थर्ड होगा। अब अगला क्वेश्चन बच्चों, ठीक, तो बच्चों अगला क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं 61। तो 61 क्वेश्चन क्या कह रहा है कि assign the hybridization shape and magnetic moment of this complex. तो सबसे पहली बात, ये कॉम्प्लेक्स का ऑक्सीडेशन स्टेट फाइंड आउट कर लें, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फाइंड आउट कर लें। तो बच्चों ये जो कॉम्प्लेक्स है के थ्री, ये सी यू सी एन का होल फोर, ये देखो सबसे पहले first of all oxidation state इसका प्लस वन होगा, ये माइनस वन होता है इसलिए ये थ्री माइनस होगा, इसलिए क्योंकि यहां पर थ्री काउंटर आयन है, तो एक्चुअल में ये प्लस वन है। तो यहां पर बच्चों ये आप ये देखोगे इस जगह में कॉपर का प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट, तो कॉपर जो है तो ये प्लस वन में इसका थ्री डी टेन होता है, थ्री डी टेन, और थ्री डी टेन होता है तो ये कंप्लीटली फिल्ड है बच्चों। जब कंप्लीटली फिल्ड है तो इसके पास फोर एस और फोर पी के जो ऑर्बिटल्स होंगे ये आपस में पार्टिसिपेट करेंगे और ये हाइब्रिडाइजेशन जो है तो एस पी थ्री हो जाएगा। और एस पी थ्री अगर हाइब्रिडाइजेशन होता है बच्चों तो इसका शेप जो है तो वो टेट्राहेड्रल होता है। शेप क्या होता है? टेट्राहेड्रल। और इसका म्यू एम, तो mu M is equals to ये जीरो बी एम, ये जीरो बोर मैग्नेटॉन हो जाएगा। तो इसका ये ऑप्शन आप चेक करें, इसके अकॉर्डिंग आपको आंसर देना है। तो एस पी थ्री होगा, टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होगा और म्यू एम जीरो बी एम। तो इसमें कौन सा ऑप्शन आएगा बच्चों? ये वाला आएगा, ठीक है, क्योंकि यही मैच कर रहा है, बाकी मैच नहीं कर रहा है। ठीक, तो अगला क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं बच्चों। तो अगला क्वेश्चन है हमारा 62। तो 62 में वह है which of the following correct statement. तो करेक्ट स्टेटमेंट, अब ये स्टेटमेंट को पढ़ते जाइए और एक एक लाइन को एक्सप्लेन करते हैं बच्चों। तो यहां पर जो हम लोग देखेंगे, देखिए आयनिक रेडियस ऑफ दिस, तो ये हम लोग पढ़ते हैं लेंथेनाइड कॉन्ट्रेक्शन में कि सीरियम से ये ल्यूटेशियम थ्री प्लस, ये कौन से ब्लॉक का सीरीज है? फोर एफ ब्लॉक का ये सीरीज है। तो यहां से यहां तक रेडियस डिक्रीज होता है, लेफ्ट टू राइट जाते हैं, क्योंकि इसका एटॉमिक नंबर 58 और ये 71, तो लेफ्ट टू राइट जाने पर जेड इफेक्टिव बढ़ता है, जेड इफेक्टिव बढ़ेगा, रेडियस घटेगा। ठीक है बच्चों, तो यहां पर ये साइज देखिए आयनिक रेडियस डिक्रीज, तो ये करेक्ट स्टेटमेंट है। अब cerium plus act as a oxidising agent. देखो बच्चों, एक्चुअली हम लोग एक लाइन यहां पर पढ़ते हैं, ये बात मैं आपको बता देता हूं कि लेंथेनाइड, एलएन का मतलब होता है ये पूरा का पूरा सीरीज एलएन है। एलएन मतलब बोले तो यहां पर सीरियम थ्री प्लस से लेकर के और ये आपका ल्यूटेशियम थ्री प्लस को हम लोग एलएन से रिप्रेजेंट करते हैं। और एलएन का जो है तो common oxidation state, general common, ठीक है, जनरल कॉमन या मोस्ट कॉमन कह लो, ओएस ऑक्सीडेशन स्टेट प्लस थ्री होता है। तो प्लस थ्री होता है चूंकि इसका वैलेंस सेल इलेक्ट्रॉन थ्री होता है बच्चों। अब यहां पर अपन देखते हैं चूंकि ये सीरियम फोर प्लस है, तो अगर ये सीरियम फोर प्लस है तो इसका मतलब इस ऑक्सीडेशन स्टेट से ज्यादा है, तो ये यहां से इसमें आएगा, इसलिए ये वाला ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह वर्क करेगा बच्चों। तो इसलिए ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। और basic strength of hydroxide of lanthanide decreases Lutetium, lanthanum to lutetium, ठीक है। लेंथेनम बोले तो एक एलिमेंट, क्योंकि ये 57 इसका ये डी ब्लॉक एलिमेंट। बच्चों इसमें कंफ्यूज मत होना, मैंने एल एन लिखा है और यहां पर एल ए लिखा है। दरअसल ये एल एन जो है तो आपका ये group representation of cerium three plus two this है और लेंथेनम डी ब्लॉक का एलिमेंट है। तो यहां पर बच्चों आपको जो समझना है कि लेंथेनम से ल्यूटिशियम तक जाते हैं तो इनका जेड इफेक्टिव बढ़ता है और बेसिक स्ट्रेंथ क्या होता है, डिक्रीज होता है बच्चों। तो ये स्टेटमेंट ट्रू है। अगला क्वेश्चन है मिस मेटल, ये फैक्ट है, ये एनसीईआरटी में लिखा है, नॉर्मल बुक में लिखा है, एफ ब्लॉक में, कि मिस मेटल is a, है ना, एलॉय। एलॉय किसका किसका होता है, मोस्ट ऑफ द एलिमेंट होता है लेंथेनॉइड मेटल, मतलब यहां से यहां तक होता है, और इसके बाद उसमें आयरन और traces of sulphur, carbon, aluminium. तो ये चारों स्टेटमेंट ट्रू है बच्चों, तो चारों स्टेटमेंट ट्रू है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा ये आपका फोर, बाकी आंसर नहीं होंगे बच्चों। इस तरह से हम लोग यहां पर डिस्कस करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चों। तो अगला क्वेश्चन हमारा आता है 63। तो 63 क्वेश्चन है बच्चों। तो 63 में क्या लिखा है, brown ring is formed in the ring test of nitrate ion is due to formation of. ये बच्चों पी ब्लॉक में लिखा हुआ है, नाइट्रोजन फैमिली में नाइट्रिक एसिड के टेस्ट में लिखा हुआ है। तो क्या लिखा हुआ है बच्चों, नाइट्रेट का टेस्ट लिखा हुआ है। तो नाइट्रेट को जब एसिड मिलाते हैं, ठीक है, कंसंट्रेट, ये सॉल्ट सोल्यूशन होता है, ठीक है, और सॉल्ट सोल्यूशन में जब कंसंट्रेट H2SO4, ये H plus का मतलब होता है बेटा H2SO4, जब मिलाते हैं तो ये HNO3 बनता है, और इस HNO3 में ये फ्रेशली प्रिपेयर्ड फेरस सल्फेट, ये फेरस सल्फेट का सोल्यूशन एक्वस हम लोग डालेंगे। तो यहां पर वैसे ये एक्वस का मतलब होता है Fe H2O का होल सिक्स, ये टू प्लस होता है, और ये NO, देखो बच्चों इसको कुछ पार्ट को ये फेरिक में बदल देता है, ऑक्सीडाइज कर देता है, और कुछ पार्ट है ना खुद जो है तो रिड्यूस होकर के NO गैस, और ये NO गैस बच्चों ये थ्री इलेक्ट्रॉन डोनर होता है। ये कितने इलेक्ट्रॉन डोनर होता है बच्चों, ठीक है, ये थ्री इलेक्ट्रॉन डोनर होता है, ठीक है बच्चों। तो यहां पर थ्री इलेक्ट्रॉन डोनर होगा और ये अपना थ्री इलेक्ट्रॉन डोनेट करके आयरन को प्लस टू से प्लस थ्री में बदल देता है, वो प्लस वन में बदल देता है, और एक फाइनल रिएक्शन अपन लिखते हैं, ये आयरन टू प्लस और ये NO, NO three electron donor होगा, एक इलेक्ट्रॉन इसको देगा, आयरन टू प्लस का थ्री डी सिक्स होता है और आयरन प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, ये थ्री डी सेवन और प्लस ये एनओ प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा। अब ये लिगेंड होगा बच्चों और ये अपना डेटिव बॉन्ड बनाएगा, और जैसे ही एनओ एक डेटिव बॉन्ड बनाएगा तो एक वाटर को रिप्लेस कर देगा, तो द Best आंसर ये हो जाएगा। माने एक वाटर को रिप्लेस करते हुए H two O five N O plus, तो ये आंसर होगा, बाकी कोई आंसर नहीं होंगे बच्चों। तो इस तरह से हम लोग ब्राउन रिंग टेस्ट का यहाँ पर फार्मूला पूछता है कि फॉर्मेशन ऑफ किसके कारण, तो ये इसके कारण होता है। अगला सवाल है बच्चों, ठीक, तो अगला सवाल है हमारा ये देखेंगे क्वेश्चन नंबर 64। तो 64 में ये दिया है which of the following is incorrect. तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट, तो इनकरेक्ट स्टेटमेंट मैंने पूरे स्टेटमेंट को आपको पढ़ना है। तो पूरे स्टेटमेंट को पढ़ेंगे तो pure nitrogen is prepared by thermal decomposition of azide formation. तो बच्चों एजाइड जो होता है, एजाइड बोले तो इसका फार्मूला N three minus होता है। जब आप इसको हीट करते हैं तो बच्चों ये N to gas बनता है, प्योर N to gas, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है, क्योंकि हम वो क्वेश्चन करना है इनकरेक्ट स्टेटमेंट में, तो ये स्टेटमेंट ट्रू है इसलिए आंसर नहीं होगा। अगला देखेंगे, copper react with hot and concentrate HNO3 NO2 produce, बिल्कुल सही है। जो HNO3 है ये कंसंट्रेटेड फॉर्म में है ना, कॉपर मेटल, इवन कोई भी metal, moderate reactive, low reactive metal, सबको ये है ना मेटल में ऑक्सीडाइज करता है और खुद जो है तो NO2 में रिड्यूस होता है, ये ट्रू है, और प्लस वाटर भी बनाता है साथ में। तो बच्चों ये भी ट्रू है, मतलब ये आंसर नहीं होगा। अगला, ammonia gas is passed through the aqueous solution of copper produces white PPT. बच्चों ये गलत है, तो ये गलत है चूंकि इनकरेक्ट देखना है इसलिए आंसर ये होगा। कैसे? चूंकि हम लोग कॉपर ये पढ़ते हैं, एनसीईआरटी में लिखा है बच्चों, नाइट्रोजन फैमिली में है ना, अमोनिया के प्रॉपर्टीज में कॉपर में जब आप अमोनिया मिलाते हैं बच्चों, हेक्सा टेट्राएमीन के साथ ये कॉम्प्लेक्स बनता है डीप ब्लू कलर का सोल्यूशन। याद रखना बच्चों, ये कौन सा कलर का सोल्यूशन बनता है? Deep blue solution. तो मैंने क्या बोला, डीप ब्लू कलर का सोल्यूशन बनेगा और यहां पर क्या लिखा है, व्हाइट पीपीटी, इसलिए ये जो है तो गलत है, मतलब ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। अब रॉन्ग को है ना, रॉन्ग है इसलिए चूंकि हमें इनकरेक्ट फाइंड आउट करना है तो ये क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट का आंसर हो जाएगा। अगला सवाल है N2O3 is prepared by action between NO। बच्चों ये बिल्कुल, ये भी एनसीईआरटी में नाइट्रोजन के ऑक्साइड्स में लिखा है कि जब NO और NO2 को हम लोग जीरो डिग्री, जीरो डिग्री के बिलो, मतलब यहां पर एनसीईआरटी में तो डेटा लिख दिया है कि माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पर, तो माइनस ट्वेंटी फाइव डिग्री सेंटीग्रेड पर हम इसे कूल करते हैं तो ये N2O3 एक ब्लू कलर का लिक्विड बनता है, ये ब्लू कलर का लिक्विड बनता है, इसलिए ये स्टेटमेंट ट्रू है, तो आंसर नहीं होगा। तो ये पूरा का पूरा एनसीईआरटी बेस्ड या सिंपल जो आपका स्टेट बोर्ड क्वेश्चन होता है उसका नाइट्रोजन फैमिली का दिया हुआ है बच्चों, तो इसका ये क्वेश्चन डिस्कस हो गया। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं बच्चों। तो अगला क्वेश्चन हमारा है ये 65, 65 में क्वेश्चन ये कह रहा है कि which of the following oxide are amphoteric. तो एम्फोटेरिक तो बच्चों याद करना पड़ता है कौन बेसिक, देखो हम लोग पढ़ते हैं कि नॉन मेटल के ऑक्साइड एसिडिक होते हैं, मेटल के बेसिक होते हैं और कुछ मेटल के एम्फोटेरिक भी होते हैं। तो वो एम्फोटेरिक में लिस्ट में याद रखना पड़ेगा। जैसे जो मेटल दिया हुआ है बेरिलियम, बेरिलियम का ऑक्साइड एम्फोटेरिक है ना आपका, जैसे एल्यूमिनियम है, गैलियम है, टिन है, लेड है, ये एम्फोटेरिक होता है, जिंक है एम्फोटेरिक होता है, और कुछ जैसे वेनेडियम पेंटाऑक्साइड और MnO2 ये भी एम्फोटेरिक होता है। तो इन्हीं में से क्वेश्चन आपको देखना है बच्चों। तो देखिए इसमें देखो ये क्रोमियम ये एसिडिक हो जाएगा, ये बेसिक होता है इसलिए आंसर नहीं होगा। अगला देखो बच्चों ये एम्फोटेरिक है, ये बिल्कुल सही है, तो ये करेक्ट आंसर होगा। जिंक एम्फोटेरिक है, ये एम्फोटेरिक में मिक्सचर में है, ये बेसिक है इसलिए आंसर नहीं होगा। अगला ये एम्फोटेरिक है, ये एसिडिक होता है, ये एसिडिक होता है इसलिए आंसर नहीं होगा। तो इसका Best आंसर है, है ना, आंसर नंबर टू, क्योंकि ये फैक्ट बेसिस है इसलिए इसे आपको याद करना पड़ेगा, ध्यान रखना पड़ेगा। अगला सवाल है बच्चों हम लोग का, तो अगला क्वेश्चन जो है हमारा है ये देखिए 66 क्वेश्चन। तो 66 क्वेश्चन में बच्चों जो 66 क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं which of the following pair of compound gives phosphine gas. बड़ा अच्छा सवाल है, फास्फीन गैस किससे प्रिपेयर कर सकते हैं, ये भी नाइट्रोजन फैमिली का सवाल है बच्चों। तो एक्चुअल में देखो इसको देखो हाइड्रोलिसिस करेंगे, HOH का मतलब हाइड्रोलिसिस करते हैं तो ये फास्फीन गैस बनता है और ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बनता है। बच्चों व्हाइट फास्फोरस को NaOH के साथ उबालते हैं या ट्रीटमेंट करते हैं तो फास्फीन गैस बनता है और ये Na sorry NaH2PO2 ये बनता है हाइपोफॉस्फाइट और फास्फीन गैस। इसमें बच्चों ये देखो फास्फोनियम और KOH, ये K plus और ये माइनस मिलकर के ये Ki, तो ये फास्फीन और ये Ki और प्लस ये H2O बनेगा, तो इस तरह से ये फास्फीन गैस। तो देखो बच्चों यहाँ पर बैलेंसिंग को लेकर के परेशान मत होना, क्योंकि ये पूछ रहा है, है ना, सिंबॉलिक रिएक्टेंट दिया हुआ है और इसमें ये कह दिया है कौन सा प्रोडक्ट देगा। तो क्वेश्चन है फास्फीन गैस, तो जो सवाल पूछा जाए उसका जवाब ये है, ये है और ये है, तो इसलिए आंसर होगा ऑल ऑफ these, है ना, क्योंकि सभी जो है तो रिएक्टेंट का पेयर जो है तो वो है ना फास्फीन गैस देते हैं बच्चों। अगला क्वेश्चन, तो अगला क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं। तो भाई 67 क्वेश्चन है और बड़ा सिंपल क्वेश्चन है। ये लिखा है कौन सा कंपाउंड क्लोरीन गैस देगा, ये हेलोजन फैमिली का सवाल है। तो क्लोरीन गैस देगा बच्चों, तो क्लोरीन गैस देने के लिए आप रिएक्टेंट को देख लो, NaCl में MnO2 ये लैब प्रिपरेशन है, ये Cl2 देता है, बिल्कुल करेक्ट है, है ना, क्योंकि ये ऑक्सीडाइजिंग, देखो बच्चों यहां पर दिमाग लगाना, MnO2 oxidising agent होता है, ये इसको ऑक्सीडाइज करेगा और ये एसिडिक मीडियम में, और प्लस बाकी जो है तो NaHSO4 या Na2SO4 इस तरह का ये प्रोडक्ट बनेगा और प्लस H2O बन जाएगा। ठीक, यहां पर अपन देखते हैं, देखो बच्चों KMnO4 ये इसको ऑक्सीडाइज कर देगा और ऑक्सीडाइज करके क्लोरीन बना देगा और खुद MnCl2 बन जाएगा इस तरह से, और plus H2O and plus KCl बन जाएगा। अगला सवाल है, ये लैब प्रिपरेशन ऑफ HCl का है, NaCl में H2SO4 मिलाते हैं तो HCl gas बनेगा, बाकी NaHSO4 oblique Na2SO4 depend करेगा कि ये एसिड की अमाउंट कितना लिया है। तो इसका Best आंसर ये आंसर में नहीं आएगा क्योंकि क्वेश्चन है क्लोरीन गैस बनाने का प्रिपरेशन मेथड, तो इसलिए पहला और दूसरा तो आंसर आएगा फोर्थ, क्योंकि इसमें लिख दिया है बोथ ऑफ 1 एंड 2। तो ये पहला रिएक्शन और दूसरा रिएक्शन सही है। तो इस तरह से बच्चों हमने कंप्लीट डिस्कस कर दिया है। Thank you very much, have a nice day.
Hello students, how are you? Myself Rajendra Verma, team chemistry. आप लोग अपना DTSE का एग्जाम दे चुके हैं। मैं उम्मीद कर रहा हूं कि ये पेपर आपका अच्छा गया होगा। इस पेपर में आपको जो भी डाउट रह गए हैं आप ये वीडियो देख करके उन डाउट्स को क्लियर कर सकते हैं। ठीक है बेटा, करें शुरू। मैं आपके साथ Chemistry का जो ऑर्गेनिक पोर्शन है वो डिस्कस करने जा रहा हूं। इस ऑर्गेनिक Chemistry के पार्ट में आपके पास जो क्वेश्चन स्टार्ट हो रहा है वो देखें क्या है। एथिल आयोडाइड आपके पास है और एक नॉर्मल प्रोपाइल आयोडाइड है। ठीक है बेटा, और रिएक्शन कौन सी करनी है आपको? वुर्ट्ज रिएक्शन कंप्लीट करनी है। The alkane which will not be obtained, आपको वो एल्केन पता करनी है जो इस रिएक्शन में नहीं बन रही है। तो आपके पास है ethyl iodide, normal propyl iodide और वुर्ट्ज रिएक्शन है। तो हम यहां पर किस पर फोकस करेंगे? फ्री रेडिकल पर फोकस कर लेते हैं, मुक्त मूलक की बात हम कर लेते हैं। तो इथाइल आयोडाइड से आपको जो रेडिकल मिलने वाला है वो रेडिकल मिलेगा इथाइल फ्री रेडिकल, और एक आपके पास है नॉर्मल प्रोपाइल, ये आपके पास नॉर्मल प्रोपाइल से नॉर्मल प्रोपाइल फ्री रेडिकल मिलेगा। अब इन फ्री रेडिकल के कॉम्बिनेशन से, इनके डाइमेराइजेशन से आपको जो प्रोडक्ट बन रहे हैं पहले उन पर ध्यान देना है, फिर हम देखेंगे कि कौन सा प्रोडक्ट इनमें से नहीं बन रहा है। आप इथाइल को इथाइल के साथ डाइमेराइज करें, इथाइल ग्रुप को इथाइल के साथ डाइमेराइज करेंगे तो आपके पास जो आंसर आएगा वो होगा नॉर्मल ब्यूटेन, या आप उसे कह सकते हैं ब्यूटेन। तो इस रिएक्शन में एक ब्यूटेन बन रही है, फर्स्ट ऑप्शन ब्यूटेन है आपके पास, तो ब्यूटेन तो बन रही है और आपको चेक करना है not be obtained.
इथाइल को नॉर्मल प्रोपाइल के साथ अगर आप रिएक्ट करवा देते हैं, इथाइल ग्रुप को डाइमराइज करेंगे आप किसके साथ? नॉर्मल प्रोपाइल रेडिकल के साथ, तो आपके पास आंसर क्या आएगा बेटा? नॉर्मल पेंटेन या कहें पेंटेन। तो पेंटेन भी आपको इन चार ऑप्शन में से दिखाई दे रहा है। ये रहा पेंटेन, ब्यूटेन हम पहले बना चुके हैं, पेंटेन ये बन गया, ब्यूटेन हम बना चुके हैं बेटा, पेंटेन बन चुका है इसमें, ठीक है। नॉर्मल प्रोपाइल को नॉर्मल प्रोपाइल के साथ डाइमेराइज करके चेक कर लेते हैं। नॉर्मल प्रोपाइल ग्रुप को आप नॉर्मल प्रोपाइल ग्रुप के साथ अगर डाइमेराइज करवाएंगे तो आपको आंसर मिलेगा नॉर्मल हेक्सेन या कहें हेक्सेन, तो हेक्सेन भी दिया हुआ है। तो इन चारों में से ऐसा कौन सा ऑप्शन है जो आपको इन दोनों के कॉम्बिनेशन से नहीं मिल रहा है, यही आपको चेक करना है। तो आपके पास आंसर क्या चला जाएगा बेटा? सेकंड आंसर चला जाएगा, आइसोब्यूटेन आप यहां से नहीं बना पा रहे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, एक केमिकल रिएक्शन है और आपको आइडेंटिफाई करना है फाइनल प्रोडक्ट बी, बी को आपको चेक करना है बेटा इसमें। देखें तो आपके पास एक टर्मिनल एल्काइन है, टर्मिनल एल्काइन में क्या कंडीशन दे रखी है? डाइल्यूटेड H2SO4 और HgSO4, इसका मतलब आपको वाटर एडिशन करना है, आपको यहां पर वाटर का एडिशन करना है। यहां पर ये क्लियर हो रहा है बेटा आपको, ठीक है। इस कंडीशन में आपको वाटर एडिशन करना होता है, डाइल्यूटेड H2SO4 HgSO4। तो ये वाटर एडिशन कौन से रूल को फॉलो करेगा? मार्कोनिकॉफ रूल को फॉलो करेगा। मार्कोनिकॉफ रूल के अकॉर्डिंग आप इसमें वाटर को ऐड कर लें बेटा, ये मिला। अब ये आपके पास एक इनोल फॉर्म है, इनोल रूप है बेटा। ये इनोल रूप क्या करेगा? एसिडिक मीडियम में टोटोमेराइज हो जाएगा, इसकी चलाव्यवता हो जाएगी बेटा। तो जब आप इसे टोटोमेराइज करेंगे तो आपको कुछ ऐसा आंसर मिलेगा। ये आ गया आपके पास कंपाउंड ए। बात समझ में आ रही है? इनोल फॉर्म को मैंने क्या कर लिया? टोटोमेराइज कर लिया, इसकी चलाव्यवता कंप्लीट कर ली। अब आपको इसमें क्या ऐड करना है? Zinc amalgam HCl add करना है। ये क्लीमेंसन रिडक्शन को इंडिकेट कर रहा है, क्लीमेंसन अपचन को बता रहा है बेटा। और क्लीमेंसन रिडक्शन, क्लीमेंसन अपचन में ये जो C double bond O group है ये किसमें कन्वर्ट हो जाता है? CH2 group में कन्वर्ट हो जाता है, CH2 group में। ये कंपाउंड आपके पास हो गया बी। अब आपसे पूछा है आइडेंटिफाई प्रोडक्ट बी, उत्पाद बी को आपको पहचानना है। तो ये कौन सा प्रोडक्ट है बेटा? प्रोपेन। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा? प्रोपेन आंसर आ जाएगा। कौन सा आंसर आ गया बेटा आपके पास? प्रोपेन आंसर आ गया। बात समझ में आ गई। नेक्स्ट देखें, नेक्स्ट आपके पास एक एल्कीन है और वहां पर HCl का एडिशन करना है। एल्कीन पर HCl का एडिशन इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन होता है, इलेक्ट्रॉन स्नेही योग होता है। इसमें सबसे पहले आप क्या करेंगे, H plus add करके कार्बोकैटायन जनरेट करेंगे बेटा। तो इन दोनों के कॉम्बिनेशन से आपको क्या करना है, पहले एक कार्बोकैटायन को जनरेट करना है। तो ये कार्बोकैटायन कुछ इस तरह का बनेगा, ऐसा बन जाएगा। यहां से इलेक्ट्रॉन इधर ट्रांसफर करके मैं यहां H plus add कर देता हूं। तो ये जो CH है वहां क्या बनेगा, कार्बोकैटायन। कार्बोकैटायन बनता है तो हमें ध्यान रखना होता है रीअरेंजमेंट ऑफ कार्बोकैटायन। कार्बोकैटायन कार्ब धनायन का जो पुनर्विन्यास है उस पर जरूर फोकस करेंगे। रीअरेंजमेंट प्रोसेस करने का रीजन क्या है, स्टेबिलिटी को इंक्रीज करना, स्टेबिलिटी इंक्रीज हो जाती है। तो यहां से ये जो हाइड्रोजन है इसको मैं यहां ट्रांसफर करूंगा, जिसको बोला जाता है वन टू हाइड्राइड शिफ्ट बेटा। वन टू हाइड्राइड स्थानांतरण होता है, हाइड्रोजन एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर हो रहा है। ऐसा करने से बेनिफिट क्या मिल रहा है ये देख लेते हैं कि स्टेबिलिटी इंक्रीज हो रही है या नहीं हो रही है। इसके रिस्पेक्ट ये कार्बोकैटायन ज्यादा स्टेबल है, ये टू डिग्री है, ये थ्री डिग्री है। अल्फा हाइड्रोजन के पॉइंट ऑफ व्यू से चेक करेंगे तो भी आपको यहां alpha hydrogen three plus three plus two eight alpha hydrogen मिलेंगे। ये मोर स्टेबल है। More stable carbocation major product formation में हेल्प करता है, मुख्य उत्पाद बनाने में सहायता करता है। आपको यहां पर मेजर प्रोडक्ट ही फाइंड आउट करना है। तो जब मैं इसके साथ Cl negative की रिएक्शन करवाऊंगा तो Cl negative यहां पर अटैक करेगा। तो यहां अटैक करने से जो आंसर आना चाहिए वो आपको चेक करना है। तो यहां अटैक करने से आंसर आपके पास कौन सा आ जाएगा बेटा, थर्ड आंसर आ जाएगा।
बात समझ में आ रही? क्या करना है, पहले H plus ऐड करके कार्बोकैटायन जनरेट करेंगे, फिर रीअरेंजमेंट प्रोसेस अप्लाई करके कार्बोकैटायन को स्टेबलाइज कर लेंगे, उसके बाद वहां पर आप Cl नेगेटिव अटैच करेंगे तो थर्ड आंसर आ जाएगा। Identify product of following reaction, आपको एक रिएक्शन दे रखी है और इसमें प्रोडक्ट देखना है। देखें ध्यान से, कंडीशन क्या दे रखी है, रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस है, अपचयी ओजोनी अपघटन है। और रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस बहुत सिंपल तरीके से सॉल्व होता है बेटा। क्या करना है आपको इसके अंदर, यहां से इसे रिमूव करना है और इन दोनों पर ऑक्सीजन को अटैच कर देना है। तो आपके पास जो आंसर आएगा वो होगा C S three C H O. Second answer भी आपके पास आएगा, ये दोनों मॉलिक्यूल सेम है। इसका नेम क्या है बेटा, आईयूपीएसी नेम है इथेनल और कॉमन नेम आपके पास है एसिटल्डिहाइड। ये कॉमन नेम है इसका, सामान्य नाम, ये आईयूपीएसी नाम है। आपसे पूछा क्या है, Identify product of following reaction, अभिक्रिया का उत्पाद आपको चेक करना है। तो आप देखें इन चारों ऑप्शन में से आपके पास कौन सा ऑप्शन सही बैठ रहा है। सेकंड ऑप्शन आपके पास है एथेनल। कौन सी रिएक्शन है? रिडक्टिव ओजोनोलाइसिस, अपचयी ओजोनी अपघटन है। Simple. Most reactive with HBr, HBr के साथ अधिक क्रियाशील आपसे पूछा है। तो ये सारी एल्कीन है। एल्कीन की रिएक्टिविटी एचबीआर के रिस्पेक्ट आप कैसे चेक करेंगे? Reactivity of alkene directly proportional stability of carbocation. Alkene की जो क्रियाशीलता है वो कार्ब धनायन के स्थायित्व के समानुपाती होता है। अब यहां से हमें क्या बना के देखना है, कार्बोकैटायन बना के देखना है। पहला ऑप्शन आपके पास आइसोब्यूटीन है। आइसोब्यूटीन में जब आप H प्लस ऐड करेंगे तो आपको कुछ ऐसा कार्बोकैटायन मिलेगा बेटा, ये कार्बोकैटायन आपको मिलेगा फर्स्ट ऑप्शन से। सेकंड ऑप्शन में आपके पास है स्टाइरीन। स्टाइरीन में आपके पास कुछ ऐसा स्ट्रक्चर होता है, ये स्टाइरीन का स्ट्रक्चर है। इसमें H प्लस ऐड करेंगे तो आपको क्या प्रोडक्ट मिलेगा ये भी देख लेते हैं।
C six H five C H C H two positive, ये कार्बोकेटाइन। अब यहां पर ट्रांस टू ब्यूटीन है, सिस टू ब्यूटीन है, है तो टू ब्यूटीन ही, टू, मैं तो आपको टू ब्यूटीन से बता देता हूं, फिर अपन देख लेंगे। तो C S three C H positive C H two C S three, बात समझ में आ रही है? अब आपको इन तीनों कार्बोकेटाइन में से ये चेक करना है मोस्ट स्टेबल कार्बोकेटाइन आपके पास कौन सा होगा, अधिक स्थायी कार्बधनायन आपके पास कौन सा होगा। यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन अति संयुग्मन इसको स्टेबलाइज कर रहा है, इसमें हाइपर कॉन्जुगेशन अति संयुग्मन स्टेबलाइज कर रहा है। यहां पर हाइपर कॉन्जुगेशन के साथ साथ एक रेजोनेंस भी है, अनुनाद भी है। और अगर आपका positive charge through resonance stabilise होता है तो ज्यादा स्टेबल होता है वो। तो इन तीनों में से ये most stable carbocation, most stable carbocation. और मैंने क्या बोला था, reactivity of alkene towards HBr directly proportional to stability of carbocation. Carb धनायन की स्टेबिलिटी जितनी ज्यादा होगी रिएक्टिविटी उतनी ही ज्यादा हो जाएगी। तो यहां से आपको मोस्ट स्टेबल मिल रहा है, तो आपका आंसर क्या चला जाएगा बेटा, सेकंड स्टाइरीन। ठीक। स्वार्ट रिएक्शन, स्वार्ट रिएक्शन किस पर्पज के लिए यूज किया जाता है? एल्काइल फ्लोराइड का फॉर्मेशन करने के लिए। Alkyl fluorides, fluoro derivatives of hydrocarbon आपको बनाना हो तो आप क्या यूज करते हैं, स्वार्ट रिएक्शन को यूज करते हैं। तो आप देखें फ्लोराइड्स इसमें कहां है, फर्स्ट ऑप्शन में। फ्लोराइड्स कहां है बेटा इसमें, फर्स्ट ऑप्शन में। Clear. Which of the following SN2 reactions is fastest? कौन सी SN2 अभिक्रिया सबसे तेजी से चल रही है? SN2 reaction के लिए हमारे माइंड में क्या आना चाहिए? लेस क्राउडेड रिएक्शन सेंटर होना चाहिए, जिसके, जिस कार्बन पर आप रिएक्शन करवा रहे हैं वहां पर त्रिविम बाधा कम से कम हो, स्टेरिक हिंड्रेंस मिनिमम होना चाहिए। दूसरी कंडीशन गुड लीविंग ग्रुप होना चाहिए, आसानी से हटने वाला ग्रुप होना चाहिए। तीसरी कंडीशन न्यूक्लियोफाइल स्ट्रांग होना चाहिए, नाभिक स्नेही प्रबल होना चाहिए। तो ये कंडीशन को अप्लाई करेंगे तो हमें समझ में आ जाएगा। ये आपके पास वन डिग्री है, ये आपके पास वन डिग्री है, ये टू डिग्री है, ये टू डिग्री है। तो हमें ये अच्छे से पता है कि SN2 reaction में one degree alkyl halide is more reactive as compare to 2 degree alkyl halide. 1 degree alkyl halide की क्रियाशीलता 2 डिग्री एल्किल हैलाइड से ज्यादा होती है जब हम बात करते हैं SN2 की। तो आपका आंसर थर्ड और फोर्थ तो नहीं हो सकता बेटा। क्यों नहीं हो सकता? रीजन समझ में आ रही है? यहां पर 2 डिग्री है और यहां भी कैसा है, 2 डिग्री। हमें 1 डिग्री में से कोई एक आंसर लेना होगा। तो अब देखें इसका लीविंग ग्रुप सेम है, लीविंग ग्रुप सेम है तो न्यूक्लियोफाइल में तो चेंज हो रहा है ना बेटा, देखो ध्यान से। तो आपको क्या ध्यान रखना है, anion is strong nucleophile then neutral molecule. एक न्यूट्रल मॉलिक्यूल है, एक एनायन है, तो आपको क्या ध्यान रखना है, एनायन जो होगा वो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल होगा। तो स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल SN2 की रिएक्शन को फेवर करता है। तो यहां पर ये स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है, तो आपके पास आंसर क्या चला जाएगा बेटा, फर्स्ट आंसर चला जाएगा। रीजन समझ में आ रही है? यहां पर 1 डिग्री एल्काइल हैलाइड है मींस लेस हिंडर्ड, यहां पर आपके पास स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियोफाइल है एज कंपेयर टू वाटर, तो आपका आंसर क्या चला जाएगा, first. Which order is incorrect, कौन सा क्रम आपको गलत दिया गया है ये पूछा है। पहला है ईस्ट्रीफिकेशन। बेटा ईस्ट्रीफिकेशन प्रोसेस अब मैं थोड़ा सा आपको बता देता हूं। ईस्ट्रीफिकेशन प्रोसेस में आपको अल्कोहल और कार्बोक्सिलिक एसिड के बीच में करवाना होता है, यही तो है बेटा, इसको ईस्ट्रीफिकेशन एस्ट्रीकरण बोला जाता है। यहां पर ध्यान रखना है कार्बोक्सिलिक एसिड और अल्कोहल दोनों ही क्या हो, लेस हिंडर्ड हो, स्टेरिक हिंड्रेंस मिनिमम हो, तो रेट ऑफ ईस्ट्रीफिकेशन मैक्सिमम हो जाती है। रेट ऑफ ईस्ट्रीफिकेशन क्या हो जाती है बेटा, मैक्सिमम हो जाती है। तो क्राउड मिनिमम देखना है हमें, अल्कोहल दे रखा है तो अल्कोहल पर क्राउड मिनिमम देखना है, तो आपको ध्यान रखना है 3 डिग्री अल्कोहल हाईली क्राउडेड है, इसका मतलब ईस्ट्रीफिकेशन स्लो हो जाएगा। 3 डिग्री के रिस्पेक्ट 2 डिग्री लेस हिंडर्ड होता है, ईस्ट्रीफिकेशन थोड़ा इंक्रीज हो जाएगा। 2 डिग्री के रिस्पेक्ट 1 डिग्री और भी लेस हिंडर्ड होता है, तो 1 डिग्री में ईस्ट्रीफिकेशन सबसे आसानी से होता है बेटा। तो यहां ये देखें 1 डिग्री है, ये आपके पास 2 डिग्री है और ये आपके पास कैसा है, 3 डिग्री है। तो 1 डिग्री ईस्ट्रीफिकेशन के लिए Best रहता है एज कंपेयर टू 3 डिग्री। तो ये आपके पास एक सही ऑर्डर दिया गया है, एक क्रम बिल्कुल सही दिया गया है, इसमें तो कहीं कोई प्रॉब्लम ही नहीं है।
आगे बॉइलिंग पॉइंट आपको चेक करना है, pentane one ol, pentane two ol, two two dimethyl propanol, इन तीनों में बॉइलिंग पॉइंट चेक करना है। तो बॉइलिंग पॉइंट में तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं रहेगी। ये वन डिग्री अल्कोहल है, ये टू डिग्री अल्कोहल है, ये है तो वन डिग्री लेकिन ब्रांच्ड है। कैसा है? ब्रांच्ड है। तो जितनी ज्यादा ब्रांच हो जाती है वहां पर बॉइलिंग पॉइंट कम हो जाता है। तो अगर हम इनके बॉइलिंग पॉइंट के ऑर्डर को देखेंगे तो ये देगा, और इसका प्रैक्टिकल जो डेटा है बॉइलिंग पॉइंट के वो भी इसी फेवर में है, तो ये भी ऑर्डर बिल्कुल सही दिया गया है। ठीक है। एसिडिक स्ट्रेंथ थ्री नाइट्रोफिनॉल है बेटा। नाइट्रो ग्रुप कैसा होता है? इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग। नाइट्रो ग्रुप कैसा होता है? इलेक्ट्रॉन विड्रोविंग, इलेक्ट्रॉन खींचने वाला है, इलेक्ट्रॉन अपने पास बुलाने वाला है, और electron withdrawing group acid strength को इंक्रीज करता है। और एक है मिथाइल ग्रुप। मिथाइल ग्रुप कैसा होता है? इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप है। Electron donor group acidic strength को क्या करता है? डिक्रीज करता है। विड्रोविंग ग्रुप इंक्रीज करेगा तो डोनर ग्रुप क्या करेगा? डिक्रीज करेगा। तो देखें ये ऑर्डर को फॉलो कर रहा है क्या? <clears throat> बिल्कुल सही ऑर्डर है बेटा इसके अंदर। लास्ट देख लेते हैं bond angle of these three. बेटा यहां पर थोड़ी सी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है? इसके अंदर bond angle near about one one ten degree to eleven degree के आसपास इतना कुछ वैल्यू रहती है। ठीक है, वैल्यू के अपने को चलो कोई जरूरत ज्यादा जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट सॉल्व कर लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। मैं इसको डायरेक्ट आपको समझाने की कोशिश करता हूं। चलो इसको देखते हैं, बॉन्ड एंगल की बात कर रहे हैं हम। यहां पर इन तीनों में बॉन्ड एंगल सबसे ज्यादा यहां है, क्योंकि ये सी एस थ्री और ये सी एस थ्री क्या करेंगे, एक दूसरे को रिपेल करेंगे। तो रिपल्शन की वजह से यहां बॉन्ड एंगल होना चाहिए था, हाइब्रिडाइजेशन एस पी थ्री है, ऑक्सीजन का हाइब्रिडाइजेशन कैसा है? sp3 है, तो बॉन्ड एंगल क्या होना चाहिए? 108, 109.5 इसके आसपास होना चाहिए। लेकिन यहां रिपल्शन है और रिपल्शन की वजह से इसका बॉन्ड एंगल इंक्रीज हो जाता है। जब बॉन्ड एंगल इंक्रीज होगा नियर अबाउट 110 टू 11 के आसपास चला जाएगा, तो इसमें बॉन्ड एंगल ज्यादा है। यहां पर क्या हो रहा है, रेजोनेंस है, तो ये जो ऑक्सीजन है ना बेटा, ये ऑक्सीजन एक्चुअली sp2 hybridised होता है, sp3 नहीं रहता है। कैसा रहता है ये? sp2 hybridised है, क्योंकि यहां रेजोनेंस आ जाता है। तो sp2 होने की वजह से यहां पर बॉन्ड एंगल इसके रिस्पेक्ट थोड़ा सा क्या रहेगा, कम रहेगा। इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है, तो इसमें बॉन्ड एंगल नियर अबाउट 109 डिग्री के आसपास होता है और इसका बॉन्ड एंगल नियर अबाउट 108 डिग्री के आसपास होता है और इसमें बॉन्ड एंगल नियर अबाउट 110 टू 111 डिग्री के आसपास रहता है। तो बॉन्ड एंगल का ये ऑर्डर होना चाहिए था आपके पास, ऐसा तो नहीं दिया है। इसका मतलब इसमें आंसर आपके पास क्या आ जाएगा, फोर्थ आंसर आ जाएगा। आपको इनकरेक्ट फाइंड आउट करना है, इनकरेक्ट फाइंड आउट करना है, ठीक। The reaction of 3 butene to ol, ये आपके पास 1 2 3 4, 3 ब्यूटीन 2 ऑल की स्ट्रक्चर है। इसमें आपको HBr के साथ रिएक्शन करवानी है, मींस पहले H plus आप इसमें यूज करेंगे तो ये इसके साथ प्रोटोनेट होगा, फिर आप इस बॉन्ड को यहां से क्या करेंगे, ब्रेक करेंगे, तो आपको यहां पर एक ऐसा कार्बोकैटायन मिलेगा। ये कार्बोकैटायन थ्रू रेजोनेंस अपने आप को स्टेबल करेगा, ये थ्रू रेजोनेंस स्टेबल कर रहा है बेटा अपने आप को। अब यहां पर ब्रोमीन इसके साथ भी अटैच हो सकता है और ब्रोमीन इसके साथ भी अटैच हो सकता है, दोनों जगह अटैच हो सकता है। तो यहां पर जो आपके पास आंसर आएगा वो कुछ ऐसा होगा और इसमें जो आंसर आएगा वो कुछ ऐसा होगा।
तो अब देखना है कौन से ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। यहां है one bromo two butene, one bromo two butene और यहां पर है थ्री ब्रोमो वन ब्यूटीन। तो दो एल की आपके पास ब्रोमो डेरिवेटिव का मिक्सचर बनने वाला है बेटा। एक तो है three bromo one butene, three bromo one butene तो ये रहा। एक आपके पास है one bromo two butene, one bromo two butene ये रहा। तो आंसर क्या आएगा आपके पास? थर्ड आंसर आएगा। पॉइंट समझ में आ रहा है? आपके पास जो अल्कोहल है पहले क्या होगा, ये प्रोटोनेट होगा, फिर इसमें से वाटर मॉलिक्यूल रिलीज होगा, कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन हो जाएगा। ये कार्बोकेटाइन थ्रू रेजोनेंस अपने आप को स्टेबल कर रहा है। इस कार्बोकेटाइन में भी Br नेगेटिव रिएक्ट करेगा, इसमें भी Br नेगेटिव रिएक्ट करेगा, तो दोनों से आपको यहां पर सिंगल प्रोडक्ट नहीं मिलेंगे, टू प्रोडक्ट्स मिलेंगे। दोनों प्रोडक्ट आपके सामने हैं, आप चेक कर सकते हैं। ल्यूकास रिएजेंट क्या होता है? ल्यूकास रिएजेंट क्या है? कॉन्सेंट्रेटेड HCl है और एनहाइड्रस ZnCl2 है। इसका यूज क्या है? वन degree, two degree, three degree alcohol को इजीली आइडेंटिफाई करने में ये हेल्प करता है। तो कॉन्सेंट्रेटेड HCl और एनहाइड्रस ZnCl2, it means आपके पास आंसर क्या आ गया बेटा? फर्स्ट आंसर आ गया। ठीक है, मेजर प्रोडक्ट आप देखें ये रिएक्शन कैसा है, इसमें अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, इसमें भी अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, 50% NaOH है। जब आपके एल्डिहाइड में अल्फा हाइड्रोजन नहीं है और आपने एल्कलाइन मीडिया यूज किया है तो आपका फोकस होना चाहिए कैनिजारो रिएक्शन पर। अब यहां पर अगर आपके पास एल्डिहाइड डिफरेंट है तो आपका फोकस होना चाहिए क्रॉस कैनिजारो रिएक्शन पर। क्रॉस कैनिजारो रिएक्शन में आपको ध्यान क्या रखना है, जो एल्डिहाइड मोर रिएक्टिव है टुवर्ड्स न्यूक्लियोफिलिक एडिशन उस वो ऑक्सीडाइज हो जाएगा और जो लेस रिएक्टिव है वो रिड्यूस हो जाएगा। तो हमें देखना है इनमें से मोर रिएक्टिव एल्डिहाइड कौन सा है। तो मोर रिएक्टिव एल्डिहाइड कौन सा आपके पास? फॉर्मेल्डिहाइड है। तो फॉर्मेल्डिहाइड इसमें ऑक्सीडाइज होगा फॉर्मिक एसिड में। यहां भी फॉर्मिक एसिड बन रहा है और आपके पास यहां भी फॉर्मिक एसिड बन रहा है बेटा, दोनों जगह फॉर्मिक एसिड बन रहा है। ये जो बेंजल्डिहाइड है ये रिड्यूस होगा, रिड्यूस होके क्या बनाएगा? बेंजाइल अल्कोहल बनाएगा। तो ये तो बेंजाइल अल्कोहल नहीं है, तो ये तो आंसर नहीं हो सकता। फिर आंसर आपके पास कौन सा आ जाएगा बेटा जी? First answer, sorry fourth answer आ जाएगा। फर्स्ट आंसर नहीं होगा, ठीक है, कौन सा आंसर आएगा? फोर्थ। बात समझ में आ रही है? रिएक्शन कौन सी है? क्रॉस कैनिजारो रिएक्शन है, और क्रॉस कैनिजारो रिएक्शन में उस एल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज करेंगे जो मोर रिएक्टिव है towards nucleophilic addition. Formaldehyde more reactive है तो फॉर्मेल्डिहाइड को ऑक्सीडाइज कर दें और जो बेंजल्डिहाइड है उसको आप रिड्यूस कर दें, तो आंसर आपके पास चला गया फोर्थ। ठीक है, Phenol gives symmetric tribromophenol, ठीक है, when treated with bromine in aqueous solution, tribromo. Phenol की रिएक्शन आप ब्रोमीन वाटर से करवाते हैं तो ट्राइब्रोमोफिनॉल बनता है, ये बिल्कुल सही बात है। अब आगे देखें, only ortho and parabromophenols in carbon disulphide solution अगर लेते हैं तो ऑर्थो ब्रोमोफिनॉल भी बनता है, पैराब्रोमोफिनॉल भी बनता है, मिक्सचर बनता है। ऐसा क्यों हो जाता है? कार्बन डाइसल्फाइड में मोनोब्रोमो डेरिवेटिव हो रहा है और ब्रोमीन वाटर में आपके पास ट्राइब्रोमो डेरिवेटिव है। इसका रीजन क्या है? एक्चुअली होगा क्या, अगर आपके पास फिनॉल है और प्रोटिक सॉल्वेंट है, प्रोटिक सॉल्वेंट अगर आपने लिया है तो ये आयोनाइज हो जाएगा, ठीक है, ये आयोनाइज हो जाएगा। आयोनाइज होने का मतलब है यहां पर एक इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश हो गया बेटा, ये इसके साथ रिएक्ट करके ये बनाएगा और ये इसमें कन्वर्ट करेगा। तो यहां पर आपके पास है OH ग्रुप और यहां आपके पास है O negative, और हम जानते हैं कि प्लस एम और प्लस आर इफेक्ट जो है वो OH में कम होता है और O negative में ज्यादा होता है। प्लस एम इफेक्ट क्या करेगा, बेंजीन रिंग की रिएक्टिविटी को इंक्रीज करता है। तो प्लस एम ज्यादा है, रिंग की रिएक्टिविटी ज्यादा है, तो आप अगर प्रोटिक सॉल्वेंट लेते हैं तो आपको ट्राइब्रोमो डेरिवेटिव मिलता है। और यहीं आप पर देखना है ब्रोमीन इन एक्वस सॉल्यूशन क्या रखा है बेटा, तो ये रीजन इसका होता है, बेसिक रीजन। अब आपको इनमें से इस रीजन को सेलेक्ट करना है, कौन सा आंसर आ जाएगा, सेकंड, ठीक है। In aqueous solution, phenol exists in equilibrium with phenoxide ion which has more activating group O minus. Answer क्या आ गया आपके पास, second. Which of the following pair cannot be distinguished by Tollens reagent? बेटा टॉलेन रिएजेंट से डिस्टिंग्विश नहीं होने का मतलब है या तो दोनों ही रिएक्ट कर रहे हैं या कोई भी रिएक्ट नहीं कर रहा है, ठीक है। देखें ये जो कंपाउंड है ये पॉजिटिव टेस्ट देने वाला है विद टॉलेन रिएजेंट, लेकिन ये क्या शो करेगा, नेगेटिव टेस्ट। तो ये भी क्या शो करने वाला है, पॉजिटिव टेस्ट, और इधर ये भी क्या शो करेगा बेटा, पॉजिटिव टेस्ट शो। दोनों ही अगर पॉजिटिव टेस्ट शो करेंगे तो हम डिस्टिंग्विश कर ही नहीं पाएंगे। डिस्टिंग्विश तभी हो सकता है, विभेद तभी हो सकता है जब एक के साथ रिएक्ट हो और दूसरे के साथ रिएक्ट ना हो। यहां तो दोनों ही पॉजिटिव रिएक्शन शो कर रहे हैं। तो ये कह रहा है आपके पास can not, can not है, तो आंसर क्या आ गया बेटा आपके पास, सेकंड आंसर आ गया। रीजन समझ में आ रहा है, क्योंकि सेकंड आंसर के अंदर दोनों के दोनों कंपाउंड ऐसे हैं जो क्या शो करने वाले हैं, पॉजिटिव टेस्ट शो करने वाले हैं। ठीक, Which reaction is used to prepare aldehyde? Aldehyde को बनाने के लिए कौन सी रिएक्शन को आप यूज कर सकते हो, ये हमें देखना है। क्या कैनिजारो रिएक्शन एल्डिहाइड बनाने की मेथड है क्या? कैनिजारो रिएक्शन एल्डिहाइड का केमिकल प्रॉपर्टी है, मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन नहीं है। एल्डोल कंडेंसेशन प्रॉपर्टी है, मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन नहीं है। रोजेनमुंड रिडक्शन कौन सा आ जाएगा बेटा? रोजेनमुंड रिडक्शन एल्डिहाइड का प्रिपरेशन में यूज होता है। एचवीजेड कार्बोक्सिलिक एसिड का केमिकल प्रॉपर्टी है। तो आपके पास आंसर क्या आ गया? थर्ड। देखिए बेटा, ये आपके पास कौन सी रिएक्शन है, ध्यान से देखो, गैब्रियल थैलिमाइड सिंथेसिस रिएक्शन है। तो इसमें आपको क्या करना है, यहां से ये जो OH है वो इस H plus के साथ रिएक्ट करेगा और इस तरह से एक एनायन फॉर्मेशन करेगा। ये एनायन एक न्यूक्लियोफाइल है, एक नाभिक स्नेही है। इसकी रिएक्शन होगी इथाइल ब्रोमाइड के साथ। तो कौन सा मैकेनिज्म फॉलो करेगा बेटा ये? SN2 mechanism follow करेगा और यहां से इस ब्रोमीन को रिप्लेस कर देगा। रिजल्ट क्या रहेगा आपके पास, जरा देख लें। ये आपके पास कुछ ऐसा रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है? अब हमें क्या करना है, ये कंपाउंड आपके पास बी है बेटा। अब आपको इस कंपाउंड बी का हाइड्रोलाइसिस करना है इन एसिडिक मीडिया, तो ये यहां से ब्रेक हो जाएगा, ये ब्रेक हो जाएगा। ब्रेक होने से आपके पास रिजल्ट्स क्या होंगे? एक रिजल्ट तो होगा थ्रू हाइड्रोलाइसिस आपको मिलेगा यहां पर Phthalic acid. एक तो क्या मिलेगा आपको? थैलिक एसिड, और यहां से ये जो पोर्शन है ये पोर्शन होगा आपके पास प्राइमरी अमाइन, जिसको हम कहेंगे इथाइल अमाइन। तो phthalic acid plus ethyl amine, phthalic acid plus ethyl amine आपके पास आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट देखें, आपके पास एक बेंजीन डाइजोनियम क्लोराइड है, इसको आप यहां से रिप्लेस करेंगे तो ये इस पर अटैक करेगा, तो C six H five C N compound X आपके सामने है। लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड क्या करेगा? साइनाइड के लिए रिडक्शन प्रोसेस कंप्लीट करेगा। तो जब आप इसका रिडक्शन करेंगे तो आपके पास आंसर आएगा C H two N H two benzyl amine. Reduction process complete हो गया। अब इसमें नाइट्रस एसिड ऐड कर रहे हैं। जब आप एलिफेटिक प्राइमरी अमाइन हो और उसमें नाइट्रस एसिड ऐड करते हैं तो आपके पास आंसर क्या आता है? अल्कोहल। आंसर क्या आएगा बेटा आपके पास? अल्कोहल आंसर आएगा। तो ये आ गया आपके पास S. S will be, S will be आपको चेक करना है। तो एस आपके पास क्या है? बेंजाइल अल्कोहल है बेटा। बेंजाइल अल्कोहल कौन से ऑप्शन में दिया हुआ है? थर्ड ऑप्शन में दिया हुआ है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, which one given below is a non reducing sugar. कौन सी एक अनअपचायक शर्करा है? नॉन रिड्यूसिंग शुगर का मतलब है टॉलेंस रिएजेंट से रिएक्ट नहीं कर रहा है, फेहलिंग सॉल्यूशन से रिएक्ट नहीं कर रहा है। तो इन चार आपके पास शुगर हैं, इनमें से सुक्रोज ऐसा है जो नॉन रिड्यूसिंग शुगर होता है, बाकी तीनों क्या है? रिड्यूसिंग शुगर है। ठीक है बेटा, सुक्रोज नॉन रिड्यूसिंग शुगर है, अनअपचायक शर्करा क्यों है? क्योंकि सुक्रोज की दोनों मोनोसैकेराइड यूनिट्स के जो एनोमेरिक कार्बन है वो ग्लाइकोसाइड बॉन्ड के थ्रू कनेक्टेड है, इसलिए सुक्रोज क्या है? नॉन रिड्यूसिंग शुगर है। मैं उम्मीद करता हूं आपको ऑर्गेनिक Chemistry के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन मिल गया होगा। Thank you. जय CLC.
Hello everyone, myself Hanuman Jangid, team chemistry CLC Sikar. आज अपन डिस्कस करने जा रहे हैं HARYANA स्टेट के DTSE exam को, district level talent search exam को, जिसमें मैं फिजिकल वाला पार्ट आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूं। आइए एक एक करके क्वेश्चंस को देखते हैं।
सबसे फर्स्ट नंबर प्रॉब्लम दे रखा है, the vapour pressure of two pure liquid A and B are 100 and 80 torr respectively. The total pressure of the solution obtained by mixing 2 mole of A and 3 mole of B would be. Simple सा क्वेश्चन पूछा है, दो द्रव दे रखे हैं, उनके वाष्प दाब 100 और 80 टोर है, इनका बोल रहा है परिणामी विलयन का वाष्प दाब ज्ञात करो जब 2 मोल ए तथा 3 मोल बी जो है वो मिश्रित किया जाता है। अपन को मालूम है वेपर प्रेशर ऑफ सॉल्यूशन अगर कैलकुलेट करना है पीएस, तो पीएस कैलकुलेट करने के लिए राउल्ट का लॉ अप्लाई करेंगे, वो होता है P naught A X A plus P naught B X B होता है। एक्स ए और एक्स बी मोल फ्रैक्शन है, मोल फ्रैक्शन का फॉर्मूला मैं साइड में कैलकुलेट कर लेता हूं। Self mole upon total mole होता है, टोटल मोल बोले तो N A plus N B, तो यहां से एक्स ए की वैल्यू आ जाएगी, 2 मोल ए है एंड बी के 3 मोल है, तो ये हो गया टू बाई फाइव, तो एक्स बी हो जाएगा थ्री बाई फाइव। ये वैल्यू पुट कर देते हैं। ये वाली जो वैल्यू दे रखी है it is the P naught A and it is the P naught B, तो P S it is equal to P naught A hundred multiply by two by five plus eighty multiply by three by five. अगर अपन इसे सॉल्व करें तो ये हो जाएगा four forty divide by five, it is the 88 torr. 88 torr बोले तो third is the correct answer. Okay, next बात करते हैं। चलिए नेक्स्ट क्या प्रॉब्लम दे रखा है, osmotic pressure of a solution containing 0.1 mole of solute per litre at 273 kelvin. 0.1 mole प्रति लीटर विलयन वाले विलयन का 273 केल्विन पर आपको ये बोला गया है कि परासरण दाब क्या होना चाहिए, ये अपन से पूछा गया है। ओके, तो ऑस्मोटिक प्रेशर का फॉर्मूला होता है pi it is equal to, pi it is equal to C R T. C concentration है, 0.1 मोल है 1 लीटर में, तो कंसंट्रेशन ये आ गया, ठीक है। आर की वैल्यू जो होती है वो 0.082 ले लीजिएगा, ये लीजिएगा। टेम्परेचर दे रखा है 273, ये लीजिए। तो ये चेक करें 0.1 कहाँ पे है, 0.082 कहाँ पे है, 273। First is the correct answer. Okay, next देखिए प्रॉब्लम नंबर 88।
ये बोला जा रहा है which of the following aqueous solution will exhibit highest freezing point, किसके जलीय विलयन का हिमांक सर्वाधिक होगा। अगर आप ऑब्जर्व करें तो यहाँ पे जो है वो आयोनिक कंपाउंड भी आ रखे, अगर आयोनिक कंपाउंड आ रखे उस कंडीशन में डेल्टा टी एफ जो होता है वो होता है iota into K F into M. Okay, अपन एक बात बोले delta T F directly proportional to आएगा आयोटा इंटू एम के। आपको मालूम है freezing point of the solution जो होना चाहिए ये डिप्रेशन है, तो ये होता है freezing point of solvent minus delta T F. तो अपन ऐसा बोले जिसके लिए डेल्टा टी एफ की वैल्यू ज्यादा होगी उसका फ्रीजिंग पॉइंट सोल्यूशन का जो होना चाहिए वो कम होगा। ये लीजिए, तो इस बेसिस पे अगर अपन बात करें तो अपन ऐसा बोल सकते हैं ग्लूकोज जो है इसका वॉन्ट ऑफ फैक्टर आयोटा वन होता है, तो इसके लिए जब बात करोगे तो इसके लिए पॉइंट जीरो वन फाइव ही आएगा। इसका वॉन्ट ऑफ फैक्टर टू होता है के एन ओ थ्री का, एक के प्लस देगा एक नाइट्रेट देगा, तो point zero one multiply by two करोगे तो पॉइंट जीरो टू आ जाएगा। इसका point fifteen multiply by one point fifteen ही आएगा। इसका थ्री होता है, दो सोडियम आयन मिलेगा एक सल्फेट मिलेगा, पॉइंट जीरो थ्री। अपन को चाहिए मैक्सिमम फ्रीजिंग पॉइंट, तो इसका मतलब सिंपल सी बात है जिसके लिए आयोटा इंटू एम की वैल्यू डेल्टा टी एफ की वैल्यू कम होगी उसका फ्रीजिंग पॉइंट सबसे ज्यादा होगा। तो सबसे कम वैल्यू जो आ रही है वो फर्स्ट वाले ऑप्शन के लिए आ रही है, तो first is the correct answer, ये होना चाहिए। नेक्स्ट देखिएगा भैया, eighty nine number problem, which property of the colloidal solution is independent of charge on the colloidal particle. कौन कोलाइडी विलयन का कौन सा गुण जो है वो कोलाइडी कणों पर आवेश से स्वतंत्र है? इसका मतलब कौन सी प्रॉपर्टी जो है वो चार्ज से रिलेटेड नहीं है। टिंडल इफेक्ट का चार्ज से कोई लेना देना नहीं है। टिंडल इफेक्ट जो होता है वो इसका ऐसे बोल सकते हैं मैकेनिकल इफेक्ट है। जब लाइट जो होता है कोलाइड पार्टिकल जो होता है वो लाइट की स्कैटरिंग करता है, उस कंडीशन में ये ऑब्जर्वेशन होता है। कोगुलेशन चार्ज से रिलेटेड है। जब किसी कोलाइड सॉल्यूशन कोलाइड सॉल्व पर चार्ज होता है, कोलाइड सॉल्व पे चार्ज होता है तो अपोजिटली चार्ज इलेक्ट्रोलाइट उसमें ऐड करते हैं तो कोगुलेशन होता है। इलेक्ट्रोफोरेसिस ये जो है वो अगर आप इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो कोलाइड के पार्टिकल जो होते हैं वो अपोजिटली चार्ज इलेक्ट्रोड की तरफ मूवमेंट करते हैं, उसे इलेक्ट्रोफोरेसिस कहते हैं। और सॉल्वेंट पार्टिकल फ्लो करते हैं तो उसे इलेक्ट्रो ऑस्मोसिस कहते हैं। तो ये तीनों प्रॉपर्टी जो है वो चार्ज से रिलेटेड है, ये चार्ज से रिलेटेड नहीं है। तो अपन से बोला charge independent, it means Tyndall effect. Okay, next देखिएगा, which one of the following characteristics is associated with adsorption? कौन सा लक्षण जो है वो अधिशोषण से संबंधित है? जब भी एड्जॉर्प्शन होगा तो एक्सोथर्मिक रिएक्शन होगी, तो डेल्टा एच नेगेटिव होगा। सेकेंड नंबर, किसी गैस का मेटल की सरफेस पर एड्जॉर्प्शन होता है, उस कंडीशन में गैस की रैंडमनेस डिक्रीज होती है तो डेल्टा एस भी नेगेटिव होगा, और एड्जॉर्प्शन प्रोसेस स्पॉन्टेनियस होता है तो डेल्टा जी भी क्या होगा, नेगेटिव होगा। तीनों नेगेटिव होने चाहिए, delta G, delta H, delta S all are negative. First is the correct answer. Okay, next देखिएगा, fog is a colloidal solution of, धुंध जो है वो कोलाइडी विलयन किसका है? फॉग एक्चुअल में जो होता है उसमें अपन ये बोल सकते हैं लिक्विड के पार्टिकल है किसके अंदर, गैस के अंदर, तो liquid in gas, liquid in gas, fourth is the correct answer. Okay, next 92 number problem, when initial concentration of the reactant is double, the half life period of a zero order reaction. Zero order reaction के लिए हाफ लाइफ टाइम जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू होता है इनिशियल कंसंट्रेशन के। जब आप इनिशियल कंसंट्रेशन को डबल करोगे, प्रारंभिक सांद्रता को दुगना करोगे, तो अर्ध आयु काल भी जो होगा वो डबल हो जाना चाहिए। अगर डबल करते हो किसको, ए नॉट को, तो उस कंडीशन में हाफ लाइफ टाइम भी क्या हो जाएगा, इट ऑल्सो बिकम्स डबल। ये लीजिए, तो third is the correct answer. If the rate constant for a first order reaction is K, the time required for the completion of 99% reaction. प्रथम कोटि अभिक्रिया का वेग नियतांक के दे रखा है, आपको बोला 99% रिएक्शन कंप्लीट होने में लगने वाला समय टी कौन से फॉर्मूले के थ्रू होगा। 99% का मतलब ये होता है कि अगर आप इनिशियल कंसंट्रेशन 100 लेते हो तो 99% रिएक्शन कंप्लीट हो गई है, इट मींस वन रिएक्टेंट बच जाएगा। ओके, अगर बात करें टी का फॉर्मूला फर्स्ट ऑर्डर के लिए तो वो होता है 2.303 upon K log of the A naught upon A T, ये फॉर्मूला होता है। ये वैल्यू आप पुट कर दीजिएगा 2.303 अपॉन के लॉग, ये हो गया 100 डिवाइड बाई 1, 10 का स्क्वायर 2 गिर जाएगा आगे 4.606 अपॉन के, लॉग 10 बेस पर 10 की वैल्यू 1 होती है, तो इसका मतलब आंसर फर्स्ट हो जाएगा। ओके, नेक्स्ट आपसे बोला जा रहा है for the chemical reaction the correct option is, ये आपको बोला जा रहा है, ठीक है। इसके लिए करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, एक रासायनिक अभिक्रिया दे रखी है, सिंपल सी बात है, अगर इनकी रेट में रिलेशन चाहिए तो रेट में रिलेशन ये होता है rate of the N2 divide by its stoichiometric coefficient 1, it is equal to rate of the H2 divide by 3 and rate of the ammonia divide by 2, ये होता है फर्स्ट ऑफ the. Second number चीज, अब आपको किसमें रिलेशन चाहिए, N2 H2 ammonia जिसमें भी चाहिए, N2 और अमोनिया में चाहिए, है ना, N2 और अमोनिया में चाहिए, ये किसमें भी चाहिए। N2 reactant है तो उसके लिए माइनस आएगा, तो माइनस का dN2 by dt, hydrogen भी रिएक्टेंट है, डिसअपियर हो रहा है तो माइनस आएगा, ये प्रोडक्ट है तो one by two D of the ammonia by D T आ जाएगा, ये लीजिए, ठीक है। अब सुनिएगा, आपको बोला है कि इसमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन है। अगर dN2 और डी अमोनिया में रिलेशन चाहिए तो माइनस का dN2 by dt ये रहा और one by two D of the ammonia by dt first is the correct answer, ये लीजिए, ठीक है। इन दोनों को इक्वेट कर लीजिएगा, इन दोनों को, ओके। नेक्स्ट देखिए, the vacant space in BCC lattice unit cell, BCC जालक एक कोष्टिका में रिक्त स्थान होता है, कितना परसेंटेज? बीसीसी में पार्टिकल जो होते हैं वो एक तो होते हैं कॉर्नर पे प्लस बॉडी सेंटर पे होते हैं, और इसमें परसेंटेज स्पेस ऑक्यूपाइड जो होती है वो होता है 52%। अगर 52% ऑक्यूपेंसी है तो 48% जो होगा वो इसमें क्या होना चाहिए, वैकेंट स्पेस होना चाहिए। ये लीजिएगा 48%, तो first is the correct answer. Next देखिए 96 number, the correct statement regarding defects in crystalline solid. Crystalline solid में जो है वो दोष से संबंधित कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? Frenkel defect decrease the density of the crystalline solid, जी नहीं, फ्रेंकल डिफेक्ट जो होता है वो डिसलोकेशन या मिसप्लेस जो है वो कोई आयन जो होता है वो अपनी लोकेशन से जो है वो मिसप्लेस हो जाता है, मींस उसकी करेक्ट लोकेशन से हटके दूसरी जगह चला जाता है, तो फ्रेंकल डिफेक्ट आता है। डेंसिटी इसमें सेम रहेगी, डिक्रीज नहीं होनी चाहिए। ये लो, Frenkel defect is a dislocation defect, बिल्कुल सही है, अभी मैंने बोला डिसलोकेशन है। Frenkel defect is found in halide of alkali metal, alkaline metal में नहीं होता है, ये होता है किसके अंदर, ये होता है डी ब्लॉक के हेलाइड में होगा, डी ब्लॉक के मेटल हेलाइड में होगा। शॉर्टकी डिफेक्ट में डेंसिटी जो होती है वो क्या होती है, डिक्रीज, जबकि ये कह रहा है सेम रहेगी, तो आंसर हो गया सेकंड।
Next 97, an element has a BCC structure with a shell edge of 288 picometer, the atomic radius. एक तत्व की 288 पिकोमीटर सेल कोर वाली काय केंद्रित घनीय संरचना की परमाणु त्रिज्या है। बीसीसी में जो है वो कॉर्नर का एटम, बॉडी सेंटर का एटम और कॉर्नर का एटम ये टच करते हैं। ये डायगोनल हो गया रूट थ्री ए और ये रेडियस आ रहा है फोर are. अपन को चाहिए आर, तो आर बराबर root three by four A हो जाएगा। ए की वैल्यू 288 पिकोमीटर दे रखा है तो रेडियस हो जाएगा root three by four into two eighty eight picometre. Third is the correct answer. 98, standard electrode potential of three metal X, Y and Z दे रखे हैं, ये लीजिए। The reducing power of these metal will be, तीन धातुओं के मानक इलेक्ट्रोड विभव दे रखे, अपचायक क्षमता पूछा है, तो सिंपल सी बात है, रिड्यूसिंग पावर जो होती है, रिड्यूसिंग पावर जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होती है स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल के। जितना स्टैंडर्ड रिडक्शन पोटेंशियल कम होगा उतनी उसकी रिड्यूसिंग पावर ज्यादा होगी। तो Z की सबसे ज्यादा, उसके बाद जो है वो Y, sorry X and then Y, तो Z X Y, second is the correct answer. Okay, next, molar conductivities at infinite dilution of NaCl, HCl and sodium acetate are respectively, then molar conductivity at infinite dilution for acidic acid will be. आपको NaCl, HCl और सोडियम एसीटेट की मोलर चालकता दे रखी है अनंत तनुता पर, तो एसिडिक एसिड की पूछा है। एसिडिक एसिड वीक इलेक्ट्रोलाइट है, तो इसकी इनफाइनाइट डाइल्यूशन पर मोलर कंडक्टिविटी जो होगी वो कोलराउश लॉ की हेल्प से कैलकुलेट करेंगे। तो इसमें अपन एक काम करते हैं, C S three C O N A plus H C L, तो ये वाला और ये वाला ऐड हो गया, एसिडिक एसिड आ गया, लेकिन एक्स्ट्रा कौन आया, NaCl, तो माइनस NaCl कर दो, ये लो, ये माइनस का NaCl कर दिया। बस आपको इतना ही काम करना है। एसिडिक सोडियम एसिटेट की कितनी दे रखी है, 91, HCl की दे रखी है 425.9 माइनस ये लो, ये हो जाएगा 390.5। Okay, next, A hydrogen gas electrode is made by dipping platinum wire in a solution of HCl of pH equal to 10 and by passing hydrogen gas around the platinum wire at 1 atm pressure, the oxidation potential of electrode would be. एक हाइड्रोजन गैस इलेक्ट्रोड प्लेटिनम तार को हाइड्रोक्लोरिक अम्ल के पीएच बराबर 10 घोल में डुबोकर एवं इसके चारों तरफ एक एटीएम पर हाइड्रोजन गैस पास करके बनाया गया है। इसका ऑक्सीकरण विभव निम्न में से क्या होगा? एक सिंपल सी बात है, ऑक्सीडेशन पोटेंशियल पूछ रहा है तो Half of the H2 convert हो जाए H plus plus one electron में। इसका स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल जो होता है वो जीरो होता है, minus point zero five nine upon N की value one log of the H plus ion. ये माइनस का log of the H plus ion जो होता है अपन को मालूम है पीएच होता है, ये लीजिएगा। तो point zero five nine into P H की वैल्यू टेन पुट कर दीजिएगा, it is the point five nine volt, ये लीजिएगा। Fourth is the correct answer. ये कंप्लीट सॉल्यूशन था फिजिकल Chemistry का। Okay, thank you.